हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने रेलवे आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम जो अभी 2020 में सीबीटी 1 में जितने भी फेजेज में एग्जाम्स कंडक्ट हुए हैं वो सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, क्योंकि ये आगामी जो एग्जाम Railway NTPC CBT 2 होगा और जो Group d का एग्जाम होगा, इन दोनों एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। इसलिए सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। उसके साथ ही साथ जितने भी उससे रिलेटेड जो फैक्ट्स होंगे उसको भी हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। यह इस क्रम में आज हमारा पार्ट 2 है। इससे पहले एक पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर उसे पहले देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। पहला कह रहा है कि साइमन कमीशन जो है वो कब भारत आया था। देखिए साइमन कमीशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो साइमन कमीशन जो है वो 3 फरवरी 1928 को भारत आया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा 3 फरवरी 1928। वहीं एक चीज़ याद रखिएगा, साइमन कमीशन की जो नियुक्ति है वो 8 नवंबर 1927 को जॉन साइमन की अध्यक्षता में 7 सदस्यीय आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज जो है वो सर्वप्रथम विदेश में कब फहराया गया था। तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज जो है वो सर्वप्रथम विदेश में 1907 में फहराया गया था। कहाँ? जर्मनी के स्टुटगार्ट में मैडम भिकाजी कामा के द्वारा। नेक्स्ट कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो पूर्ण रूप से कब समाप्त मानी जाती है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को पूर्ण रूप से समाप्त मानी जाती है। वहीं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की पैदल टुकड़ी 20 एनआई से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी। आगे कह रहा है कि भारत का प्रथम न्यूक्लियर प्लांट कहाँ स्थित स्थापित हुआ था। तो भारत का पहला न्यूक्लियर प्लांट जो है वो तारापुर महाराष्ट्र में संयुक्त राज्य अमेरिका के सहयोग से स्थापित हुआ था। नेक्स्ट कह रहा है डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के कितने सदस्य देश हैं। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य देश हैं 164। इसकी स्थापना जो हुई थी वो उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत का प्रथम हाई कोर्ट कहाँ खोला गया था। तो भारत का प्रथम हाई कोर्ट जो है वो कलकत्ता में, जो भी कोलकाता के नाम से जाना जाता है, और वर्तमान में भारत में 25 उच्च न्यायालय हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि यूएन सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य कितने होते हैं। तो देखिए यूएन सुरक्षा परिषद में 10 अस्थायी सदस्य होते हैं और 5 जो होते हैं वो अस्थायी सदस्य होते हैं। और वो 5 कौन-कौन हैं? वो 5 अस्थायी सदस्य अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। नेक्स्ट कह रहा है कि यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में जून 2020 तक कितने हेरिटेज स्थल शामिल हैं। तो जून 2020 तक 1121 हेरिटेज स्थल शामिल हैं। वहीं यूनेस्को की अगर हम लोग बात करते हैं तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसकी स्थापना जो है वो 1945 में और हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस फ्रांस में स्थित है।
नेक्स्ट कह रहा है कि सुकन्या समृद्धि योजना का शुभारंभ किसने किया था? तो सुकन्या समृद्धि योजना का शुरुआत जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पानीपत हरियाणा से 2015 में किया गया था। सुकन्या समृद्धि योजना की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी शुरुआत जो है वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत किया गया था और इसका मुख्य उद्देश्य जो है वो बेटियों की पढ़ाई और शादी में आर्थिक समर्थन के लिए किया गया है। इसमें से जन्म से लेकर 10 साल तक की उम्र की बच्ची का अकाउंट खोला जाएगा, जो कि किसी एक वित्त वर्ष में अधिकतम डेढ़ लाख रुपए जो है वो जमा कराए जा सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि सरदार सरोवर बांध जो है वो किस नदी पर है? तो सरदार सरोवर बांध जो है वो नर्मदा नदी पर है। नर्मदा नदी के उद्गम की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका उद्गम जो है वो विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित अमरकंटक नामक स्थान से है। नेक्स्ट कह रहा है कि सबसे ज़्यादा बॉक्साइड का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो सबसे ज़्यादा बॉक्साइड का उत्पादन जो है वो उड़ीसा में होता है। अगर देशों में पूछ ले तो सबसे ज़्यादा बॉक्साइड का जो उत्पादन होता है वो ऑस्ट्रेलिया में होता है। साथ ही साथ उड़ीसा से याद रखिएगा, उड़ीसा जो है वो भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइड के साथ साथ निकेल और क्रोमाइट का भी सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। नेक्स्ट कह रहा है कि गांधी सागर बांध जो है वो किस नदी पर है? तो गांधी सागर बांध जो है वो मध्य प्रदेश में चंबल नदी पर है। तो और अगर चंबल नदी की बात करते हैं तो चंबल नदी का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश में मऊ के समीप स्थित जानापाव पहाड़ी से है। नेक्स्ट कह रहा है आरटीआई एक्ट जो है वो कब लागू हुआ? मतलब राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, जिसको सूचना का अधिकार कहा जाता है, यह जो है वो 12 अक्टूबर 2005 आरटीआई एक्ट 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ। सूचना के अधिकार का अर्थ है कि कोई भी भारतीय नागरिक राज्य या केंद्र सरकार के कार्यालयों और विभागों से किसी भी जानकारी को प्राप्त करने के लिए अनुरोध कर सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि तन्यता जो है वो किसका गुणधर्म है? तो तन्यता जो है वो धातु का गुणधर्म है। आगे कह रहा है कि मुगल शासक अकबर का राजाभिषेक कब हुआ था? तो अकबर का राजाभिषेक जो है यहाँ सॉरी 1956 नहीं 1556 होना चाहिए, 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर अकबर का राजाभिषेक हुआ था और अकबर का शासनकाल जो था वो 1556 से लेकर 1605 तक था। नेक्स्ट कह रहा है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी एच आर ए की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो है वो 1924 में किसके द्वारा? साचिंद्र सान्याल के द्वारा किया गया था। लेकिन अगर ये क्वेश्चन पूछ ले कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, अगर यहाँ सोशलिस्ट वर्ड ऐड हो जाएगा तब इसकी स्थापना जो है वो 1928 में हुई थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट कह रहा मानव शरीर का पीएच मान कितना होता है? तो मानव शरीर आप लोग पढ़ रखे होंगे कि मानव शरीर का जो है वो 7 से लेकर 7.8 पीएच परास के बीच कार्य करता है। तो यहाँ है 7.3 से लेकर 7.4 तक। याद रखिएगा रक्त का जो पीएच मान होता है वो 7.4 होता है, लार का जो पीएच मान होता है वो 6.5 होता है और मानव मूत्र का जो पीएच मान होता है वो 6 होता है।
नेक्स्ट कह रहा है कि नीति आयोग ने वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड की शुरुआत कब की थी? तो नीति आयोग जो है वो वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड की जो शुरुआत है वो 2016 में किया है। वहीं नीति का फुल फॉर्म याद रखिएगा, नीति का फुल फॉर्म है national institute for transforming India, जिसको कि योजना आयोग के जगह पे 1 जनवरी 2015 से लाया गया है। नेक्स्ट कह रहा है गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो गोदावरी नदी का जो उद्गम है वो ब्रह्मगिरी पर्वत से, महाराष्ट्र के नासिक से होता है। वहीं गोदावरी नदी से याद रखिएगा इसे वृद्ध गंगा या दक्षिण गंगा भी कहा जाता है। नेक्स्ट कह रहा है तमस उपन्यास के लेखक कौन है? तो उनका नाम है भीष्म सहनी। नेक्स्ट कह रहा है कि जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? तो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार जो है वो जेम्स आर्थर गोसलिंग के द्वारा किया गया था। एक चीज़ याद रखिएगा जावा से, जावा जो है वो सी प्लस प्लस के जैसा ही एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। नेक्स्ट कह रहा भारत ने ओलंपिक में प्रथम बार कब भाग लिया? तो भारत जो है वो 1990 में पेरिस के ओलंपिक में प्रथम बार भाग लिया है। आगे कह रहा है नवकलेश्वर उत्सव जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो नवकलेश्वर उत्सव जो है वो उड़ीसा में मनाया जाता है। साथ ही साथ उड़ीसा से याद रखिएगा बाली यात्रा भी उड़ीसा में मनाया जाता है। फिर नुआखाई महोत्सव भी उड़ीसा में और रज महोत्सव 2021 भी अभी उड़ीसा में मनाया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूआरएल का फुल फॉर्म जो है वो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। नेक्स्ट है कि इनसैट वन बी भारतीय संचार उपग्रह जो है वो कब लॉन्च किया गया था? तो यह जो है वो उन्नीस सौ तिरासी में लॉन्च किया गया था और इसे जो है वो फोर्ड एयरोस्कोप के द्वारा निर्मित किया गया था और इसरो के द्वारा संचालित किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि कितने पर्यावरणविदों को गोल्डन मैन गोल्ड गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया था? तो टोटल छः लोगों को किया गया था। इस जो गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार है इसको ग्रीन नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही साथ यहाँ 2019 पूछ रहा है लेकिन 2021 में ही भी छः लोगों को ही दिया गया है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है द्वितीय परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ अंठानवे का कोड क्या था? तो द्वितीय परमाणु परीक्षण का कोड था ऑपरेशन शक्ति। अच्छा, अगर आपसे प्रथम का पूछ ले तो प्रथम हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में और इसका कोड जो था वो था स्माइलिंग बुद्धा। नेक्स्ट कह रहा है कि नोबेल प्राइज विजेता सबसे युवा कौन है? तो नोबेल प्राइज विजेता सबसे युवा है मलाला यूसुफजई। वहीं नोबेल प्राइज की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल के द्वारा 1901 में की गई थी। आगे कह रहा है कि प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ? तो प्रथम संविधान संशोधन जो हुआ वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ और इसी संशोधन के द्वारा संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया।
नेक्स्ट कह रहा है कि प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना कब शुरू की गई? तो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना जो है वो मार्च 2006 में शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य जो था वो मुख्य रूप से एम्स जैसी संस्थानों की स्थापना करना और साथ ही साथ विभिन्न राज्यों में सरकारी मेडिकल कॉलेजों का उन्नयन करना था। नेक्स्ट कह रहा है कि कंप्यूटर में डाटा ग्रहण किस रूप में किया जाता है? तो कंप्यूटर में डाटा ग्रहण जो है वो बाइनरी फॉर्म में किया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि सांची का स्तूप जो है वो किसने बनवाया था? सांची का स्तूप जो है वो सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि राजा रवि वर्मा किस क्षेत्र से संबंधित है? तो राजा रवि वर्मा जो है वो चित्रकारी से संबंधित है। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना कब? उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन, जो कि हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित, और इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो कृषि का विकास था। नेक्स्ट कह रहा है फूलगोभी जो है वो किस प्रकार का पुष्प है? तो फूलगोभी जो है वो द्विलिंगी प्रकार का पुष्प है। नेक्स्ट कह रहा है अल्पसंख्यकों के हितों के लिए कौन सा अल्पसंख्यकों के हितों के लिए कौन से अनुच्छेद में बताया गया है? तो आप लोग पढ़े होंगे अनुच्छेद 29, जिसमें अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का उपबंध दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है अनुच्छेद 29 का एक। नेक्स्ट कह रहा है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना जो है वो सर सैयद अहमद खान के द्वारा किया गया था और इसकी स्थापना जो है वो शुरू में 1875 में की गई थी। उस समय इसका नाम जो था वो मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था। आगे कह रहा है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो भारत का दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, जो कि बृहत निकोबार द्वीप में स्थित है और पहले इसका नाम जो था वो पिग्मेलियन पॉइंट था। नेक्स्ट कह रहा है कि जामा मस्जिद का निर्माण पूरा कब हुआ था? तो जामा मस्जिद का निर्माण जो है वो 1656 में पूरा हुआ था। शाहजहां के द्वारा 1650 में इसको शुरू करवाया गया था। आगे कह रहा है कि सांभर झील कहाँ है? सांभर झील से आप लोगों को याद होगा भारत में सबसे अधिक खरे पानी की यह झील है और यह कहाँ स्थित है? राजस्थान में स्थित है। राजस्थान से मैं कुछ और भी झीलें के नाम याद रखिएगा, जैसे कि फतेह सागर झील, राजसमंद झील, पिछौला झील और जयसमंद झील। यह सब जो झील है वो कहाँ है? राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है कि चीनी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? तो चीनी के डंक में फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है 2011 की जनगणना में भारत का लिंगानुपात कितना है? तो भारत का लिंगानुपात है 943। अगर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य पूछे तब आपका आंसर होगा केरल, जहां की दस सौ चौरासी है। और अगर न्यूनतम लिंगानुपात पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा हरियाणा, जहां की 879 है, according to the census of 2011। Next कह रहा है कि न्यूटन के गति के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? तो न्यूटन के गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है।
नेक्स्ट कह रहा है कि भौतिकी में किसको दो बार नोबेल पुरस्कार मिला है? तो भौतिकी में जॉन वर्डिन को 1956 और 1972 दो बार नोबेल पुरस्कार दिया गया है। आगे कह रहा है कि बुलंद दरवाज़ा को अकबर ने किस विजय के बाद बनवाया था? तो बुलंद दरवाज़ा को गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बनवाया गया था। तो इसका आंसर है गुजरात विजय। वहीं आप लोगों को एक चीज़ और याद रखना है कि गुजरात विजय के दौरान जो है वो अकबर सर्वप्रथम पुर्तगालियों से मिला था और वहीं इसने सर्वप्रथम समुद्र भी देखा था। नेक्स्ट कह रहा है कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनिसेफ की मुख्यालय है न्यूयॉर्क में और इसकी स्थापना जो है वो 1946 में हुई है। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? तो प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत जो है वो 1973 में हुआ था। नेक्स्ट कह रहा है कि वायरलेस टेक्नोलॉजी ब्लूटूथ के आविष्कारक कौन है? तो जॉप हॉटसन जो है वो ब्लूटूथ के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के अंतर्देशीय जलमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो भारत के अंतर्देशीय जलमार्ग की कुल लंबाई जो है वो 14,500 किलोमीटर है। नेक्स्ट कह रहा है कि पहली बार भारत में रेल कब चली? तो पहली बार भारत में रेल कब चली है? ये चली है 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। कहाँ से कहाँ? बम्बई से थाने तक 34 किलोमीटर। और उस समय कौन था? डलहौजी। और इसीलिए डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक भी माना जाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य कौन निर्धारित करता है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वो commission for agriculture costs and prices यानी कि CACP कृषि लागत एवं मूल्य आयोग के द्वारा निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला प्रेसिडेंसी कौन सा स्थापित हुआ है? तो यह स्थापित हुआ है सूरत प्रेसिडेंसी। आगे कह रहा है कि दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो दूसरी भारत वंदे वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो दिल्ली से कटरा तक। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए पहली भारत एक्स, वंदे भारत एक्सप्रेस, तब पहली भारत वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो नई दिल्ली से वाराणसी तक। आगे कह रहा है कि पंडित रमाबाई जो है वो किस भाषा से संबंधित कवयित्री थी? तो यह जो है वो संस्कृत से संबंधित थी। रमाबाई से आप लोगों को याद होगा इन्होंने 1889 में शारदा सदन की भी स्थापना किया है। नेक्स्ट कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो यह होता है दो वर्षों का। और अस्थायी सदस्यों का जो निर्वाचन है वो महासभा अपने दो तिहाई बहुमत से दो वर्षों के लिए करती है। आगे कह रहा है कि आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। नेक्स्ट कह रहा है कि सुशील कुमार जो है वो किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध जो है वो दिल्ली से है और ये कुश्ती के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने एंग्लो इंडियन सदस्य जो हैं वो नामित किए जाते हैं? तो यह अनुच्छेद 331 के तहत दो एंग्लो इंडियन सदस्य को नामित कर सकता है।
आगे कह रहा है कि right of children to free and compulsory education act कब पारित हुआ था? तो यह जो है वो 26 अगस्त 2009 को पारित हुआ था। अनुच्छेद 21 के क, अनुच्छेद 21 का क क्या है आप लोगों को याद ही होगा कि राज्य जो है वो 6 से 14 वर्ष की आयु के समस्त बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा देगी, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के तहत। नेक्स्ट कह रहा है कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 के आधार पर देश का सबसे स्वच्छ शहर कौन है? तो वो इंदौर है। 2020 में भी इंदौर है। वो कितने बार? लगातार चार बार वो स्वच्छ सर्वेक्षण में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट कह रहा है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? तो यह जो है वो आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का जिक्र किया गया है। देखिए मूल संविधान में 14 भाषा का जिक्र किया गया था और फिर बाद में 8 भाषाओं को जोड़ा गया था, तो यह टोटल हो गया था 22। क्योंकि देखिए इक्कीसवां जो संविधान संशोधन है 1967, इसके द्वारा सिंधी को जोड़ा गया। फिर इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा मणिपुर, कोंकणी और नेपाली को जोड़ा गया और बावनवां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को जोड़ा गया। और अभी वर्तमान में आठवीं अनुसूची में भाषाओं की जो संख्या है वो 22 हो गई है। नेक्स्ट कह रहा है कि नाइन डॉट्स प्राइज 2019 किसे दिया गया है? तो नाइन डॉट्स प्राइज जो है वो एक पुरस्कार जो है वो अभिनय सोच को पुरस्कृत करने के लिए बनाया गया है और यह जो है वो मुंबई की एक भारतीय लेखिका हैं जिनका नाम है एनी जैदी, उनको दिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि इंडिया आफ्टर गांधी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया आफ्टर गांधी पुस्तक के लेखक हैं रामचंद्र गुहा। नेक्स्ट कह रहा है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है वो कब लागू हुआ था? तो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है वो 26 जुलाई 1856 को लॉर्ड केनिंग के समय लागू हुआ था। लॉर्ड केनिंग का टेन्योर कब से कब था? 1856 से लेकर अठारह सौ बासठ तक। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में अंग्रेजी भाषा को आधिकारिक रूप से कब जोड़ा गया था? तो भारत में अंग्रेजी भाषा को आधिकारिक रूप से 14 सितंबर 1949 को जोड़ा गया था। नेक्स्ट कह रहा है भारत में कुल कितने परमाणु रिएक्टर हैं? तो भारत में कुल 22 परमाणु रिएक्टर है। नेक्स्ट कह रहा है कि जी सैट थर्टी किस प्रकार का उपग्रह है? तो जी सैट थर्टी जो है वो एक संचार उपग्रह है। नेक्स्ट कह रहा है कि आयरन, गोल्ड, सिल्वर और डायमंड में से कौन सा अलग है? तो यहाँ पे डायमंड अलग हो जाएगा क्योंकि बाकी सभी क्या है वो मेटल्स हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि कौन सा एक जो है वो बसा ऊतक है? बसा ऊतक कौन है? एपी एडिपोज ऊतक जो है वो बसा ऊतक है। नेक्स्ट कह रहा है ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नाइट्रोजन और आर्गन में अक्रिय गैस कौन है? अक्रिय यानी इनर्ट गैस पूछ रहा है तो आर्गन हो गया। Argon, helium, neon, krypton, xenon, radon, ये सब क्या है? ये सब जो है वो इनर्ट गैस के एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? पहले तो यही याद रखिए कि यह दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और इसके जनक जो थे वो वर्गीस कुरियन थे।
नेक्स्ट कह रहा ताप्ती नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? तो ताप्ती नदी की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह जो है वो मुल्ताई या तसपुरा की पहाड़ी से मध्य प्रदेश से निकलती है। और ताप्ती नदी से एक चीज़ और याद रखिएगा, ताप्ती नदी जो है वो डेल्टा के बजाय एस्चुरी बनाती है और पूर्णा जो नदी है वो इसकी प्रमुख सहायक नदी है। नेक्स्ट कह रहा है कि देना बैंक और विजया बैंक का जो है वो किस बैंक में विलय हुआ है? तो देना बैंक और विजया बैंक का जो विलय है वो बैंक ऑफ बड़ौदा में हुआ है। देखिए कुछ मर्जर्स हुए थे अभी कुछ दिन पहले। इलाहाबाद बैंक का जो विलय है वो इंडियन बैंक में हुआ था। आंध्रा बैंक का विलय जो है वो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में हुआ था। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय जो है वो पंजाब नेशनल बैंक में हुआ था और सिंडिकेट बैंक का जो विलय है वो केनरा बैंक में हुआ था। और वर्तमान में अगर हम लोग बात करते हैं तो वर्तमान में भारत में जो सार्वजनिक क्षेत्रों की बैंकों की जो संख्या है वो बारह है। नेक्स्ट कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का आठवां महासचिव कौन है? देखिए यह आठवां महासचिव थे वॉन की मून। ये कब से कब तक थे? ये थे 2007 से लेकर 2016 तक। अभी जो है वो नौवें हैं और उनका नाम है एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल के हैं। नेक्स्ट कह रहा है प्रथम परमाणु रिएक्टर का उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू ने कब किया था? तो उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। और ये बात किसकी कर रहा है? अप्सरा की बात कर रहा है, जो कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के ट्रॉम्बे परिसर में बनाया गया था। नेक्स्ट कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस जो है वो उनतीस अप्रैल को मनाया जाता है। देखिए अप्रैल के कुछ अनइम्पॉर्टेंट डेज भी याद रखिएगा, जैसे सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस, अठारह अप्रैल को विश्व विरासत दिवस, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस, पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस और छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस जो है वो मनाया जाता है। आगे कह रहा है कि तमिल नववर्ष का क्या नाम है? तो तमिल नववर्ष का नाम है पुथुंडू। नेक्स्ट कह रहा है तंजावुर में यानी तंजौर में बृहदेश्वर हिंदू मंदिर का निर्माण जो है वो किसने करवाया था? तो यह करवाया था राजा राज चोल, जो कि एक शैव धर्म का अनुयायी था। नेक्स्ट कह रहा है कि दूसरे गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था? तो दूसरे कांग्रेस सम्मेलन एकमात्र ऐसा गोलमेज सम्मेलन था जिसमें कि कांग्रेस ने भाग लिया था और कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी जो है वो इसमें भाग लिए थे। दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ कब था? सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को। अच्छा, अगर प्रथम पूछ दिया जाए तो प्रथम हुआ था बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस को और तृतीय हुआ था सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस को। नेक्स्ट कह रहा है इनमें से कौन सा जो है वो इनपुट डिवाइस नहीं है? इनपुट यानी नहीं है यानी आउटपुट डिवाइस होगा, तो प्लॉटर क्या है वो एक आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के पूर्वी तट पर सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो भारत के पूर्वी तट पर जो सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है वो है चेन्नई। नेक्स्ट कह रहा है कि शुद्ध निवेश जो है वो किसके बराबर होगा? तो शुद्ध निवेश जो है वो सकल निवेश मूल्यह्रास के बराबर होगा। नेक्स्ट कह रहा है कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित हुआ था? इकतीस अगस्त उन्नीस सौ छप्पन। देखिए कहीं कहीं बुक में लिखा हुआ रहता है जुलाई उन्नीस सौ छप्पन।
ठीक है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो है वो जुलाई 1956 में पारित हुआ था और इसके अनुसार भारत में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश जो हैं वो स्थापित किए गए थे। नेक्स्ट कह रहा है कि खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था? तो खिलाफत आंदोलन जो है वो मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के द्वारा 1919 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में सबसे पहले औपनिवेशिक शासन की स्थापना कहाँ हुई थी? तो भारत में सबसे पहले औपनिवेशिक शासन की स्थापना जो है वो बंगाल में हुई थी। नेक्स्ट कह रहा है कि राउरकेला स्टील प्लांट का उद्घाटन कब किया गया था? तो राउरकेला स्टील प्लांट का उद्घाटन जो है वो 3 फरवरी 1959 को तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा करवाया गया था, किया गया था। राउरकेला स्टील प्लांट से एक चीज़ और याद रखिएगा, यह जो है वो पश्चिमी जर्मनी की सहायता से लगाया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि जमींदार पर आधारित सत्यजीत रे की कौन सी फिल्म है? तो उसका नाम है जल सागर। नेक्स्ट कह रहा है कि shaded of saffron from Vajpayee to Modi पुस्तक के लेखक कौन है? तो उनका नाम है सबा नकवी। नेक्स्ट कह रहा है कि कपास का मुख्य रूप से किस राज्य में उत्पादन होता है? तो महाराष्ट्र। यहाँ गुजरात ऑप्शन में नहीं होगा क्योंकि सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है भारत में कपास का वो है गुजरात, और अगर देशों में देखा जाए तो चीन जो है वो सबसे बड़ा कपास का उत्पादक देश है। नेक्स्ट कह रहा है कि न्यूरॉन में कौन सा हिस्सा जो है वो जानकारी प्राप्त करता है? तो न्यूरॉन में कौन सा हिस्सा जो है वो जानकारी प्राप्त करता है? तो डेंड्राइट्स। नेक्स्ट कह रहा है कि 1913 में नोबेल प्राइज जो है वो किस भारतीय को मिला था? तो 1913 का नोबेल प्राइज जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर को उनके काव्य संग्रह गीतांजलि के लिए दिया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि हरे पेड़ पौधे प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ऐसे पौधे को क्या कहा जाता है? तो ऐसे पौधे को ऑटोट्रॉप्स यानी कि स्वपोषी कहा जाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि पूंजीगत आय का भाग कौन सा नहीं है? तो कर जो है वो पूंजीगत आय का भाग नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य कौन सा है? तो 5 इसमें अस्थायी और 10 इसमें अस्थायी, और 5 जो अस्थायी है वो है चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत का प्रथम संचार उपग्रह जो है वो प्रक्षेपित केंद्र कौन सा था? तो वो था थुम्बा, त्रिवेंद्रपुरम में। नेक्स्ट कह रहा है कि पेट की दीवार को अम्लीयता से रक्षा कौन करता है? तो वो करता है म्यूकस। नेक्स्ट है हमारा कि इसरो द्वारा 100वें उपग्रह का प्रक्षेपण कब किया गया? तो यह किया गया 12 जनवरी 2018 को। नेक्स्ट कह रहा है कंप्यूटर कौन सा कार्य नहीं करता है? तो अंडरस्टैंडिंग जो है वो कंप्यूटर नहीं करता है। नेक्स्ट कह रहा है कि अस्थायी बंदोबस्त जो है वो किसने लागू किया था? तो अस्थायी बंदोबस्त की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह जो है वो सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। अगर यही आपसे पूछ ले कि अस्थायी बंदोबस्त की योजना किसने बनाई थी, तो अस्थायी बंदोबस्त की जो योजना है वो जॉन सौर के द्वारा बनाई गई थी। नेक्स्ट कह रहा है कि सबसे ज़्यादा यूरेनियम उत्पादन भारत के किस खान से होता है? तो खान अगर पूछ रहा है कि किस खान से होता है तब होता है जादूगोड़ा झारखंड से।
उसके बाद लेकिन अगर पूछ ले कि सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य कौन सा है तो वो है आंध्र प्रदेश, ठीक है। और अगर देश में पूछ ले तब कौन है? कजाकिस्तान है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट कह रहा है कि चींटी के डंक के प्रभाव को बेअसर करने के लिए क्या लगाया जाता है? देखिए चींटी के डंक में क्या होता है? फॉर्मिक एसिड होता है, ठीक है, फॉर्मिक एसिड होता है। अब इस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग किसी बेस को करते हैं, फिर हमारे बॉडी के अंदर क्या हो जाता है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाता है और फिर उसका इफेक्ट जो है वो कम हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग एक बेस का यूज करते हैं जो कि है baking soda N A H C O three. Next कह रहा है कि चंद्रयान टू किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान टू जो है वो rocket G S L V mark third M one से लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के पश्चात किस मंत्री ने इस्तीफा दिया था? तो उनका नाम था बी के कृष्णा मेनन। नेक्स्ट कह रहा है कि लॉर्ड डलहौजी ने किस जगह को चेरी की उपाधि दी थी? तो यह दिया था अवध को, ठीक है। अवध से आप लोगों को याद होगा, अवध जो है वो अठारह सौ छप्पन में इसको कुशासन का आरोप लगाकर अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था और उस समय अवध का जो नवाब था वो वाजिद अली शाह था। नेक्स्ट कह रहा है कि संगाई त्यौहार जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो संगाई त्यौहार जो है वो मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर से और याद रखिएगा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल, नारंगी महोत्सव, ये सब जो है वो कहाँ मनाया जाता है? मणिपुर में मनाया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि कोरोमंडल तट किस राज्य में है? कोरोमंडल तट कहाँ से कहाँ तक? कन्याकुमारी से लेकर कृष्णा डेल्टा तक का जो तट है वो कोरोमंडल तट कहलाता है और यह जो है वो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश होगा। नेक्स्ट कह रहा है कि गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था? तो गरीबी हटाओ का नारा जो है वो इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया था। इंदिरा गांधी का जो प्रधानमंत्री के रूप में टेन्योर था वो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर एक बार उन्नीस सौ सतहत्तर तक, और फिर जब दूसरी बार प्रधानमंत्री बनी थी तो उन्नीस सौ अस्सी से लेकर उन्नीस सौ चौरासी तक। नेक्स्ट कह रहा है कि कितना तापमान बढ़ने पर अभिक्रिया का वेग जो है वो दुगना हो जाता है? तो प्रत्येक 10 डिग्री के वृद्धि पर प्रतिक्रिया की दर जो है वो दो गुना हो जाती है। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग नहीं लिया था? तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। कांग्रेस जो है वो सिर्फ और सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। देखिए गोलमेज सम्मेलन की अगर हम लोग बात करते हैं तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है वो तीनों गोलमेज सभाओं में अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिए थे। नेक्स्ट कह रहा है जीएसटी कब लागू हुआ था? जीएसटी की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह जो है वो एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू हुआ था और भारत जो है वो जीएसटी को लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश है और भारत में जो जीएसटी है वो कनाडा मॉडल पर आधारित है। नेक्स्ट कह रहा है माजुली द्वीप जो है वो किस नदी पर है? तो माजुली द्वीप जो है वो असम के ब्रह्मपुत्र नदी पर है। नेक्स्ट कह रहा है भारत में प्रथम रेल कब चली? तो अभी हम लोगों ने देखा था सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई से लेकर थाने के बीच। नेक्स्ट कह रहा है कि किस राज्य के लोगों को प्रति व्यक्ति आय जो है जो है वो सबसे अधिक है? तो गोवा के प्रति व्यक्ति आय जो है वो सबसे अधिक है। और वहीं अगर आपसे पूछ ले कि सबसे ज़्यादा गरीबी दर किस राज्य में है, तब आपका आंसर जो होगा वो हो जाएगा छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा गरीबी दर है।
नेक्स्ट कह रहा है कि कौन सी पर्वत श्रृंखला के बाद पश्चिम मरुस्थल आता है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला के बाद पश्चिम मरुस्थल आएगा। नेक्स्ट कह रहा है वैश्विक आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का बैठक जो है वो जनवरी 2020 में कहाँ आयोजित किया गया? तो ये स्विट्जरलैंड दावोस में किया गया। वहीं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ इकहत्तर में और इसका हेडक्वार्टर जो है वो स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है वो 21 जून को मनाया जाता है। और 2021 का जो इसका थीम था वो क्या था? वो था योगा फॉर वेलबींग। नेक्स्ट कह रहा है कि एलिफेंटा की गुफा जो है वो किस द्वीप पर स्थित है? तो एलिफेंटा की गुफा जो है वो एलिफेंटा द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट कह रहा है कि विश्व में सर्वाधिक शीत मरुस्थल कौन सा है? तो विश्व में सर्वाधिक शीत मरुस्थल जो है वो है अंटार्कटिका। नेक्स्ट कह रहा है कि पब्लिक सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है? तो पब्लिक सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। आगे कह रहा है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा कितने वर्ष पुरानी वस्तु स्थल का संरक्षण किया जाता है? तो कम से कम 100 वर्ष पुरानी जो होगी उसी का संरक्षण भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है वो करेगा। नेक्स्ट कह रहा है कि दक्कन का पठार में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो दक्कन के पठार में काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी से याद रखिएगा, इस मिट्टी में आयरन, चूना, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम की बहुलता पाई जाती है। नेक्स्ट कह रहा है कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धा क्षमता सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? तो 2020 में तैंतालीसवां था, याद रखिएगा 2021 में भी तैंतालीसवां ही है, ठीक है। और पहले नंबर पे कौन है? पहले नंबर पे है स्विट्जरलैंड और इसको जारी कौन करता है? आईएमडी के द्वारा इसको जारी किया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी, सरहदी गांधी, बच्चा खां, बादशाह खान, ये सब के नाम से किनको जाना जाता था? खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। नेक्स्ट कह रहा है पोंगल त्यौहार उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो पोंगल जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। तमिलनाडु से याद रखिएगा थीपुसम थीपुसम त्यौहार भी जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू त्यौहार भी जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन जो है वो एक एंटीवायरस है? ऑप्शंस के अकॉर्डिंग नॉट्रॉन जो था वो एक क्या है? एंटीवायरस है। नेक्स्ट कह रहा है ग्यारहवां ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो ग्यारहवां ब्रिक्स सम्मेलन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह कहाँ हुआ था? यह ब्राज़ील की राजधानी ब्रासीलिया में हुआ था। वहीं ब्रिक्स की बात करते हैं तो आप लोगों को पता होगा बी आर आई सी एस का मतलब होता है Brazil, Russia, India, China and South Africa, जिसकी स्थापना जो है वो 2006 में की गई थी। नेक्स्ट कह रहा है कि एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय जो है वो मनीला फिलीपींस में है और इसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ छियासठ में हुई है।
नेक्स्ट कह रहा है कि चौथी बौद्ध संगति किस राजा के काल में हुआ था? तो चौथी बौद्ध संगीति जो है वो कनिष्क, जो कि कुषाण वंश का राजा था, उसके शासनकाल में। और कहाँ हुआ था? कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? वसुमित्र और अश्वघोष की अध्यक्षता में हुआ था। और यही चौथी बौद्ध संगति के बाद बौद्ध धर्म जो है वो हीनयान और महायान दो धर्मों में विभाजित हो जाता है। नेक्स्ट कह रहा है भोजन के पाचन में कौन सहायता करता है? तो जो लार ग्रंथियां होती हैं वो भोजन के पाचन में सहायता करती हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो पूर्ण रूप से कब समाप्त मानी जाती है? तो यह जो है वो एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को पूर्ण रूप से समाप्त मानी जाती है। एक चीज़ याद रखिएगा, अठारह सौ सत्तावन के मामले की जांच हेतु ही पील कमीशन को नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि पेड़ों में जड़ से पत्तियों तक, पेड़ों में जड़ से पत्तियों तक जल को कौन सा ऊतक ले जाता है? तो जल को कौन ले जाएगा? जाइलम ले जाएगा। और खाना को कौन ले जाएगा? फ्लोएम ले जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि इसरो के द्वारा जनवरी 2016 में लॉन्च नेविगेशन उपग्रह कौन सा है जो आपदा प्रबंधन और मछुआरों को समुद्री तूफान के बारे में जानकारी प्रदान करता है? तो उसका नाम है I R N S double one E, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है अल्टीमीटर, बैरोमीटर, थर्मामीटर क्या है? तो ये सब क्या है? एक मेजरिंग डिवाइस है, यानी कि मापन यंत्र है। नेक्स्ट कह रहा है कि दूरसंचार से संबंधित ए डी एस एल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ए डी एस एल का फुल फॉर्म होता है asymmetric digital subscriber line. Next कह रहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई रेल हड़ताल का नेतृत्व किसने किया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जो रेल हड़ताल हुआ था उसका नेतृत्व जो है वो जॉर्ज फर्नांडिस के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि किसी कोशिका का विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करना क्या कहलाता है? तो यह जो है वो बाइनरी फिजन कहलाता है, मतलब द्विखंडन कहलाता है। नेक्स्ट कह रहा है कि ओजोन के एक अणु में कितने ऑक्सीजन होते हैं? तो ओजोन के एक अणु में कितना होता है? तीन ऑक्सीजन होते हैं। और ओजोन से एक चीज़ और याद रखिएगा कि 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस जो है वो मनाया जाता है। आगे कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र की समीक्षा इकाई का नाम क्या है? तो उसका नाम है संयुक्त निरीक्षण इकाई। नेक्स्ट है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है वो किससे संबंधित है? तो द्वि शासन प्रणाली से संबंधित है। केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना किया गया था और साथ ही साथ इससे भारत परिषद का अंत भी 1935 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा ही किया गया था। आगे कह रहा है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक यूनेस्को विरासत स्थल है? तो यह कहाँ है? महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है हमारा 1948 ईयरली इंडस सिविलाइजेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है Ernest John Henry Mackay. Next है कि भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण कब हुआ? तो भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण जो है वो 18 मई 1974 को राजस्थान के पोखरण में हुआ। नेक्स्ट है हमारा कि महात्मा गांधी ने किस घटना के बाद असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? तो चौरी चौरा कांड के बाद। चौरी चौरा कांड कब हुआ? 5 फरवरी 1922 को। और फिर 11 फरवरी 1922 को महात्मा गांधी जो है वो असहयोग आंदोलन को स्थगित कर देते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। इन्होंने अठारह सौ सतासी में मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अच्छा, अगर आपसे पूछ दे कि प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन था, तब वो अठारह सौ अट्ठासी में जो इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता किया था उसका नाम था जॉर्ज यूले। नेक्स्ट कह रहा है असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत जो है वो 1920 में हुई थी और असहयोग आंदोलन की जो पुष्टि है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में किया था। नेक्स्ट कह रहा है कि खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था? तो खिलाफत आंदोलन जो है वो मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के द्वारा मार्च 1919 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? 26 जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को पारित हुआ था रॉलेट एक्ट, लागू हुआ था। नेक्स्ट कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय महिलाओं और बच्चों को भूखमरी से बचाने हेतु किस विश्व संगठन को स्थापित किया गया था? तो यूनिसेफ को स्थापित किया गया था। कब? 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। और यूनिसेफ का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है United Nation Children Fund. Next कह रहा है धनावेशित आयन को क्या कहा जाता है? तो आपने पढ़ा होगा जो निगेटिवली चार्ज आयन है उसको एनायन कहा जाता है और जो पॉजिटिवली चार्ज आयन होता है उसको कैटायन कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा कैटायंस। नेक्स्ट कह रहा है कि अमेरिका को प्राप्त किस मसाले के पेटेंट को भारत के विरोध के बाद वापस ले लिया गया? तो वो हल्दी के पेटेंट को वापस ले लिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि 2023 का एशियाई फुटबॉल कप कहाँ होगा? तो यह होगा कहाँ? चीन में। एक चीज़ और याद रखिएगा, बाईसवां फीफा फुटबॉल कप कब होगा? तो बाईसवां फीफा फुटबॉल कप होगा 2022 में और कहाँ होगा? कतर में होगा। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा कंप्यूटर का भाग नहीं है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग पेपर जो है वो कंप्यूटर का भाग नहीं होगा। नेक्स्ट कह रहा है विश्व का सबसे व्यस्तम समुद्र मार्ग कौन है? तो अटलांटिक महासागर, उत्तरी अटलांटिक महासागर जो है वो विश्व का सबसे व्यस्तम समुद्र मार्ग है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत अक्टूबर 2020 तक कितनी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य रह चुका है? अक्टूबर 2020 तक पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा 8 बार रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि world book and copyright day कब मनाया जाता है? तो world book and copyright day जो है वो 23 अप्रैल को, मतलब विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस। नेक्स्ट कह रहा है भारत में यूएनओ के कितने संगठन हैं? तो भारत में यूएनओ के 26 संगठन हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि 2019 जीडीपी के अनुसार विश्व में भारत की अर्थव्यवस्था का रैंक क्या था? ये अब याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन यह पांचवा था। नेक्स्ट कह रहा है कि खाद्य श्रृंखला में तृतीय पोषण स्तर पर कौन सा उपभोक्ता होता है? तो तृतीय पोषण स्तर पर होता है द्वितीय उपभोक्ता। नेक्स्ट कह रहा है पंचायती राज दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। और आप लोगों को याद होगा जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है यह जो है वो पंचायती राज से संबंधित है।
नेक्स्ट कह रहा है कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पर अगर पूछे तो महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर अगर पूछे तो क्या है, बिहार। वहीं अगर न्यूनतम जनसंख्या की अगर बात किया जाए तो पहले स्थान पर है सिक्किम, दूसरे स्थान पर है मिजोरम और तीसरे स्थान पर है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। चलिए आगे कह रहा है डब्ल्यूसीसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डब्ल्यूसीसीबी का फुल फॉर्म होता है wild life crime control bureau. Next है हमारा कि धारा 377 के विरोध में किन दो महिलाओं ने केस लड़ा था? तो उनका नाम है अरुंधति काटजू और मेनका गुरुस्वामी। नेक्स्ट है हमारा कि कार्बन के अपरूप कौन से हैं? तो कार्बन के अपरूप हैं हीरा, ग्रेफाइट, फ्लोरीन, ये सब जो है वो कार्बन के अपरूप हैं। नेक्स्ट कह रहा है ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 कहाँ मनाया गया? तो यह मॉरिशस में मनाया गया था। याद रखिएगा बारहवां कहाँ, 2021 में मध्य प्रदेश। नेक्स्ट कह रहा है वन बेल्ट वन रोड योजना जो है वो किस देश ने चलाई जिसका भारत ने विरोध किया? तो वन बेल्ट वन रोड योजना जो है वो चाइना के द्वारा चलाया गया है जिसका भारत जो है वो विरोध किया है। नेक्स्ट कह रहा है भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान में भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रधानमंत्री आवास योजना का पहले क्या नाम था? तो प्रधानमंत्री आवास योजना का पहले नाम था इंदिरा आवास योजना। नेक्स्ट कह रहा है एफ वाई इक्कीस यानी फाइनेंशियल ईयर 2021 में भारत में 2020-21 में भारत में सबसे ज़्यादा प्रत्यक्ष निवेश जो है वो किस देश का रहा है? तो यह रहा है सिंगापुर का। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक है डॉक्टर विक्रम साराभाई। नेक्स्ट कह रहा है कि कंप्यूटर को रिमोट से कंट्रोल करना किस प्रोटोकॉल के तहत किया जाता है? तो यह किया जाता है रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल के तहत। नेक्स्ट है हमारा कि स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना में कौन सा मेट्रो सिटी शामिल नहीं है? तो देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जो है वो दिल्ली सॉरी दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को आपस में जोड़ती है, हैदराबाद का जिक्र नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हैदराबाद। नेक्स्ट कह रहा है फरवरी 2021 को केंद्रीय बजट किसने पेश किया था? 2021 का केंद्रीय बजट उस समय वित्त मंत्री कौन थे? पीयूष गोयल थे। लेकिन अगर इस बार मतलब 2021-22 के बजट की बात करें तो 2021-22 का बजट जो है वो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने अनुच्छेद हैं? तो भारतीय संविधान में मूल रूप से तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं जो कि 22 भागों में विभाजित हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि कौन से भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सीमा जो है वो पाकिस्तान के साथ लगती है? देखिए पहले तो याद रखिए पाकिस्तान जो है वो भारत के साथ 3323 किलोमीटर की बाउंड्री साझा करता है। और वो राज्य कौन कौन है या केंद्र शासित प्रदेश, पहले तो याद रखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख हो गया ये दोनों, और पंजाब, राजस्थान और गुजरात। तो यहाँ लद्दाख एक भी ऐड कर लीजिएगा।
नेक्स्ट कह रहा भारतमाला परियोजना जो है वो किससे संबंधित है? तो भारतमाला परियोजना जो है वो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा 2017-18 से भारत मार्ग कार्यक्रम पर चलाया जा रहा है, जो कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम से संबंधित है। नेक्स्ट कह रहा है केंद्रीय मंत्रिमंडल में कुल कितने मंत्री होते हैं? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल में लोकसभा के कुल सदस्य संख्या का 15% जो है वो केंद्रीय मंत्रिमंडल में होते हैं। नेक्स्ट कह रहा है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत कब हुई? तो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत जो है वो 12 अप्रैल 2005 को ग्रामीण भारत भर के ग्रामीण स्वास्थ्य सुधार के लिए स्वास्थ्य कार्यक्रम जो है वो शुरू किया गया है। नेक्स्ट कह रहा है संवेग का सूत्र क्या है? संवेग यानी मोमेंटम, मोमेंटम का सूत्र होता है द्रव्यमान इंटू वेग, और इसका जो यूनिट होगा वो क्या होगा? KG metre per second. Next कह रहा है सेतु भारतम योजना जो है वो कब लॉन्च की गई? तो सेतु भारतम योजना जो है वो 4 मार्च 2016 को लॉन्च किया गया है। और सेतु भारतम योजना है क्या? यह एक्चुअली जो जितने भी एनएच हैं, मतलब राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, उस पर जो रेलवे क्रॉसिंग बीच में पड़ता है, क्रॉस करना होता है, वही रेलवे क्रॉसिंग से मुक्त बनाना ही इस योजना का लक्ष्य है। नेक्स्ट कह रहा भारत के वर्तमान अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी कौन से अनुच्छेद? अनुच्छेद 76 के तहत। और अभी कौन है? के के वेणुगोपाल हैं। नेक्स्ट कह रहा ओपेक यानी कि organisation of the petroleum exporting countries, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ? वियना में। और स्थापना कब? 1960 में। कितने देश शामिल हैं? तो 13। नेक्स्ट कह रहा है एशियाई खेल 2018 में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो भारत जो है वो 15 गोल्ड मेडल जीता है। उससे ज़्यादा याद रखना जरूरी है कि 19वां एशियाई खेल जो है वो 2022 में चीन में होगा और 20वां एशियाई खेल जो है वो नागोया जापान में 2026 में होगा। नेक्स्ट कह रहा है भारत में कुल कितने महारत्न कंपनियां हैं? तो कितने हैं? 10 हैं। कौन कौन? NTPC, ONGC, SAIL, GAIL, IOCL, CIL, BPCL, BHEL, HPCL और पावर ग्रिड। टोटल कितने हो गए? 10। नेक्स्ट कह रहा है किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय जो है वो भारत में है? तो यह है भारतीय सौर गठबंधन का इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसकी स्थापना जो है वो 2015 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो गुरुग्राम में स्थित है और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका नाम है अजय माथुर। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो M S Word, M S Excel ये सब क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट कह रहा है कि यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। नेक्स्ट कह रहा है खिलाफत आंदोलन कब हुआ? तो खिलाफत आंदोलन अभी हम लोगों ने देखा 1919 में हुआ था। और आप लोग एक चीज़ और पढ़े होंगे कि 17 अक्टूबर 1919 को समूचे देश में खिलाफत दिवस जो है वो मनाया गया था। नेक्स्ट कह रहा है नेपाल के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो वर्तमान राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। और अगर वर्तमान मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री का नाम पूछ ले तब तब उनका नाम है शेर बहादुर देउबा। और नेपाल की राजधानी कहाँ है? काठमांडू।
नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय या विक्रमादित्य के नवरत्न में से थे? तो कालिदास थे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। चंद्रगुप्त द्वितीय से आप लोगों को याद होगा कि इसी के शासनकाल में जो चीनी बौद्ध यात्री फाहियान जो था वो भारत आया था। नेक्स्ट कह रहा है कि घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मुस्का डोमेस्टिका जो है वो घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट कह रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के खोजकर्ता कौन है? तो जोहान मैककार्थी जो है वो आर्टि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के खोजकर्ता हैं। नेक्स्ट कह रहा है अशोक के प्राचीन शिलालेख जो है वो किस भाषा में थे? तो यह जो है वो प्राकृत भाषा में अशोक के शिलालेखों में ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और अरमाइक लिपि का प्रयोग हुआ है। देखिए अशोक के अभिलेख के पढ़ने में सबसे पहली सफलता जो है वो अठारह सौ सैंतीस में जेम्स प्रिंसेप को हुई है और भारत में शिलालेख का प्रचलन भी जो है वो सर्वप्रथम अशोक के द्वारा ही करवाया गया है। नेक्स्ट कह रहा है हरियाणा में कहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा है? तो हरियाणा में फतेहाबाद में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि देश की पहली समुद्री विमान सेवा कहाँ पर शुरू की गई है? तो यह किया गया है अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह में। आगे कह रहा है कि प्रथम रेल विश्वविद्यालय कहाँ पर खोला गया है? तो यह खोला गया है बड़ोदरा गुजरात में। नेक्स्ट हमारा क्वार्ट्ज जो है वो किस प्रकार की चट्टान है? तो क्वार्ट्ज जो है वो अग्नेय चट्टान का उदाहरण है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ यह सीरीज जो है वो आप लोगों के लिए कितना हेल्पफुल है ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। Thanks for watching.